बाइक चलाने में जो मज़ा है ना वो नेक्स्ट लेवल है। तो कमेंट करके ज़रूर बताना कहाँ पे और लग सकता है स्टिकर जहाँ पे हमारा नाम आ जाए।
मैंने कमेंट देखा था कि भाई jatt prabhjot की कॉपी या फिर jatt prabhjot लग रहे हो। एक तो मैं jatt prabhjot नहीं हूँ भाई, मेरा नाम जसप्रीत है, jatt prabhjot पर ये अलग हैं। Hello guys, welcome back to another video. I hope आप सब बढ़िया हो गए, हम भी बढ़िया। तो तैयार मैं हो गया हूँ। आज एक्चुअली ऑफिस नहीं गया था क्योंकि सुबह बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ थी तो ऑफिस जा नहीं पाया, वर्क फ्रॉम होम किया था। अभी ऑफ हो चुका है ऑफिस, आज ख़त्म है। तो मैंने सोचा कि व्लॉग कर लेते हैं एक स्टार्ट, क्योंकि जो लास्ट वीडियो मैंने डाली थी अपने सेटअप की उसमें बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि गोप्रो का जो क्रिएटर कॉम्बो है उसके प्राइसेस आप लोगों ने पूछे थे और भी आपके डाउट्स थे। तो मैंने कहा एक बार ही क्लियर कर लेते हैं और इसी बहाने मेरा व्लॉग भी बन जाएगा, नहीं तो फिर मेरे को संडे तक वेट करनी पड़ती। और तैयार होके मैं जा कर रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ गुरनीत को लेने और इसी बहाने गोप्रो टेस्ट हो जाएगा क्योंकि अब लाइट डिम हो गई है। सुबह के शॉट तो मैंने लास्ट वीडियो में दिखा दिए थे, अब मैं सोच रहा था कि थोड़ा डिम हो जाए लाइट तो शाम के शॉट्स और रात के दिखाऊं कि पता लगेगा कि कैसी क्वालिटी रहती है। वैसे उसमें ऑप्शन है 4K भी है, बट मैं अभी 1080 पे शूट कर रहा हूँ क्योंकि जो मेरा कार्ड है वो सपोर्ट नहीं कर रहा, 4K heavy होता है 4K, इसलिए अभी कार्ड चेंज करूँगा तब करेंगे। बाकी मैंने कमेंट देखा था कि भाई jatt prabhjot की कॉपी या फिर jatt prabhjot लग रहे हो। एक तो मेरे को कमेंट भी आया था, तो मैं jatt prabhjot नहीं हूँ भाई, मेरा नाम जसप्रीत है, jatt prabhjot पर ये अलग हैं और मैं अलग हूँ, कोई कॉपी नहीं है। <laughs> तो हम निकलते हैं और रास्ते में बात करते हैं फिर आपसे। बाकी जो भी क्वेश्चन है आपके मैं वहीं motovlog में मिलते हैं और वहीं बताऊंगा। ये देखो आज मौसम कितना बढ़िया था, सुबह से बारिश आई है। सुबह तो बहुत ज़्यादा तेज़ थी, अब तो नहीं है बारिश, उक्का पड़ा, लेकिन ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा हो गई है। और वो देखो अगर नज़र आ रही है पतंग उड़ रही है। अब 15 अगस्त आ गया ना, बस पतंगें उड़नी स्टार्ट हो गई हैं। इधर भी है, कहाँ है वो रही सामने अगर नज़र आ रही है तो। और ये तो आप में से कईयों ने नहीं देखा होगा, या स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जो जिन्होंने मेरे को फॉलो किया था उन्होंने देखा होगा कि एक दो वीडियो में ही दिखाया था मैंने। ये बहुत अच्छा लगता है मेरे को jassvlogs। सुबह सुबह इसको देखता हूँ, उठता हूँ तो इसको देखता हूँ, सोने से पहले इसको देखता हूँ, बहुत अच्छा फील होता है। और 72% लोग ऐसे हैं जो वीडियोस देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना,
क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब करोगे तभी हमारे को और मोटिवेशन आएगी कि आपके लिए और अच्छे से अच्छा कंटेंट शूट कर सकें और वीडियोस डाल सकें।
तो स्टार्ट करते हैं बाइक, इसको कोल्ड स्टार्ट कर दूं पहले, फिर निकलते हैं। ये देखो पानी कैसे खड़ा हुआ है, कितनी तेज़ बारिश आई थी आज।
और भाई मास्क पे माउंट करना इतना रिस्की है ना, जैसे झटका पड़ता है मास्क नीचे, क्योंकि गोप्रो का सेटअप है हैवी, तो आपको हिलता हुआ भी नज़र आता होगा कितनी चै चै पै पै कर रहे हैं। लास्ट टाइम भी मैं पता है क्या कर रहा था, लास्ट टाइम मैंने शूट कर लिया और जब एडिटिंग पे बैठा तो मेरा जो शॉट था वो एकदम जूम शॉट आ रहा था, मतलब जूम ही हुआ हुआ था वो। और उसके बाद फिर मैंने फिट टू स्क्रीन किया तो ठीक हो गया था, तब सांस में सांस आई कि हाँ चलो अच्छा शूट हुआ है। अब भी I hope बढ़िया व्यू आ रहा हो आपको। अब आपको इस टाइम का भी पता लग जाएगा कि कैसी क्वालिटी आ रही है। और मैं यूज़ कर रहा हूँ GoPro 10, जैसा कि आपको पता है पिछली वीडियो में देखा होगा आपने, तो बताना चेक करके। ये एरिया ना सबसे बढ़िया लगता है, एकदम ग्रीनरी, दोनों तरफ पेड़ ही पेड़ और बीच में से जा रहे हैं हम, वाह। तो सबसे पहला क्वेश्चन आया था कि भाई GoPro आपने 23 का लिया है, ये तो मैंने बता दिया था, बट GoPro creator addition जो होता है वो कितने का है, जिसमें क्रिएटर्स के लिए जो भी नीडफुल चीज़ें होती हैं वो सारी होती हैं। तो वो मैं पता किया है, वो आता है अप्रॉक्स 32,000 के आसपास का। और ये देखो कितनी सारी पोस्ट ऑफिस वाली वो गाड़ियाँ और ट्रक खड़े हैं। तो हाँ, वो आता है 32,000 के आसपास का क्रिएटर कॉम्बो, जो कि GoPro 10 का है। और GoPro 10 आपको पता ही है 23 का आता है। और ऑनलाइन अगर आपको लेना है, ऑनलाइन अभी 27 का आ रहा है। तो बस ये कुछ डिटेल्स थी। ये ना मैंने यहाँ पे बाइक रोकी है, मैं क्या ज़रा आपको दिखाऊं कि कैसी लग रही है अपनी। ये मैंने एक स्टिकर लगवाया Jass Vlogs अपने चैनल का नाम, और अब मैं सोच रहा हूँ कहीं और भी लगाऊँ, आप बताना कहाँ पे लगा सकता हूँ। सारी तरफ से मैंने आपको बाइक दिखा दी है, तो कमेंट करके ज़रूर बताना कहाँ पे और लग सकता है स्टिकर जहाँ पे हमारा नाम आ जाए। तो अब निकलते हैं,
You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life.
थोड़ी भगाते हैं बाइक। इस मौसम में ना मज़ा आ जाता है बाइक चलाने का। एक तो वैसे ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाती है बारिश के बाद, बट बाइक चलाने में जो मज़ा है ना वो नेक्स्ट लेवल है। आपको सारी गलियां मैंने घुमा देनी है आज ही। अभी मेरे को जाना है ग्रीन पार्क, ग्रीन पार्क पे जाना है गुरनीत को लेने। वो मेरे को हाफ एन आवर बाद निकलना था, बट मैंने कहा चलो पहले इस टाइम का थोड़ा शॉट ले लेते हैं कि पता लग जाएगा क्वालिटी का, नहीं तो उस टाइम तो फिर पूरा अंधेरा हो जाता, फिर रात के शॉट आते।
तो यार मैंने अभी बताया था कि प्लान चल रहा है एक ट्रिप का, तो वो एक ही दिन का ट्रिप होने वाला है या मैक्सिमम 2 डेज़ का ट्रिप होने वाला है। तो एक बार ये बताना कि कहाँ जा सकते हैं। या तो मेरा जो प्लान था वो ये था कि या तो अमृतसर जाएं या फिर अप डाउन करें आगरा ताजमहल। सुबह अर्ली मॉर्निंग जाएंगे, वहाँ पे खाएंगे पिएंगे, मस्त फ़ोटोज़ करवाएंगे आगरा ताजमहल के सामने, और उसके बाद फिर वापसी सेम डे। और अगर अमृतसर जाते हैं तो अमृतसर एक दिन जाएंगे, वहाँ पे स्टे करेंगे, अच्छे से दर्शन करेंगे और नेक्स्ट डे फिर वापस आएंगे। तो ये आप लोग बताना कि कहाँ जा सकते हैं। बाकी अब मेरी बात चल रही है कि हम संडे राइड भी स्टार्ट करें बाकी राइडर्स के साथ, और कोई होगा अगर दिल्ली से कोई है जो राइड करता है या करना चाहता है तो कमेंट कर लेना या फिर Instagram पे DM कर देना। तो कुछ प्लान करते हैं साथ में, जाएंगे राइड्स पे, चाहे छोटी चाहे बड़ी, इकट्ठे कुछ करेंगे। तो ठीक है, अब मिलते हैं फिर थोड़ी देर में। ये लड़के खड़े होकर देख रहे हैं, वीडियो चल रही है, हेलो कर दो। देखा ऐसे कोई खुश होता ना, अपने को भी खुशी होती है। एक टाइम पे हमारा भी ड्रीम हुआ करता था ये बाइक, व्लॉगिंग, कैमरे, और आज हम पूरा कर पा रहे हैं तो कल को आप लोग भी पूरा कर पाओगे। वेल लड़कों का शौक़ यही होता है, बाइकिंग, गाड़ियाँ। वैसे आज मैं वॉच भी पहननी भूल गया हूँ। और कई बार ऐसे होता है, मैं ऑफिस जा रहा होता हूँ बाइक पे, तो रोक के पूछते हैं लोग कि मतलब बाइक का प्राइस कितना है, क्या एवरेज देती है। सबसे पहले तो क्वेश्चन यही होता है कि भाई एवरेज कितनी देती है, और जब बताओ इतनी एवरेज देती है तो कहते हैं भाई सिटी में क्यों यूज़ कर रहे हो। बट अब क्या करें, शौक शौक की बात है। ड्रीम बाइक थी ये मेरी, जो कि अब हमारे पास है।
एक दिन मैंने गोप्रो नहीं लगाया हुआ था, ऐसे ही सिर्फ उसका माउंट लगा हुआ था, गोप्रो नहीं था, क्योंकि उस दिन बारिश थी, मैं लेके नहीं गया। तो मैं रेड लाइट पे खड़ा हुआ ईस्ट ऑफ कैलाश, तो वहाँ से एक साइड से एक लड़का आया कि भैया कैमरा लगा है, मेरी वीडियो बना दो। <laughs> वीडियो में आने का सबको शौक होता है। मेरे को ना इस टाइम पे ऐसा लग रहा है कि वीडियो ना थोड़ा ग्रेन्स आ रहे हैं वीडियो में, बाकी जब मैं एडिट करूँगा तभी पता लगेगा। ठीक है, अब जैसी बन रही है, फिर नेक्स्ट टाइम के लिए मेरे को भी आइडिया हो जाएगा, क्योंकि रात को कभी मैंने शूट किया नहीं, और नेक्स्ट टाइम के लिए मेरे को भी आइडिया हो जाएगा कि क्या सेटिंग रखनी है, फिर उस हिसाब से शूट करेंगे। और ये जो मास्क है ये बड़ा रिस्की सा हो रहा है अभी बाइक ड्राइव करने में भी और गोप्रो लगाने में भी, क्योंकि हल्का सा भी बम सा आता है रोड पे कि गड्ढा आया और उसमें से निकले तो ये मास्क पूरा नीचे हो जाता है, तो ऐसा लगता है कि भाई गोप्रो ही ना नीचे गिर जाए किसी दिन। और सेकंड इसलिए क्योंकि इस पे जो वाइज़र है वो है, मतलब जो डार्क वाइज़र होता है ब्लैक वाला वो है, तो मेरे को ट्रांसपेरेंट भी लेना पड़ेगा इस टाइम के लिए कि रात के टाइम हमने ट्रांसपेरेंट वाला यूज़ किया और सुबह के टाइम हमने ब्लैक वाला कर लिया। सब करेंगे, धीरे धीरे करेंगे, बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। जो 72% लोग वीडियोस देख रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं कर रहे, वो सब्सक्राइब कर लो यार फटाफट। अब हम पहुंच गए मायापुरी, और जहां हमने जाना है हाफ एन आवर का रास्ता है, पहुंचते हैं। तो अभी मैं रेड लाइट पे खड़ा था और पीछे से आगे एक बाइक वाले ने मारा खड़ी खड़ी बाइक में, और फिर जब मैंने उसको देखा कह रहा सॉरी भैया ब्रेक नहीं लगी मेरी। अब रेड लाइट दिख रही है और इतनी स्पीड में आ रहा है, और फिर आगे ब्रेक जब मार ली है तब भी बैलेंस नहीं बना, आगे आके ठोक दी। हाँ तू चला जा पहला मामा। तो देखो ये भी सब देखते हुए जाते हैं, वो भी देख रहा देखो भाई। इस टाइम है रिस्की थोड़ा सच्ची में, मास्क में ना मेरे को अगर रात को भी व्लॉग शूट करना है तो मेरे को ट्रांसपेरेंट वाला लेना पड़ेगा, क्योंकि अब मैं धीरे ही चला रहा हूँ, मेरे को प्रॉब्लम भी हो रही है देखने में आगे। जल्दी लेता हूँ इसको भी ना। और अभी मैं हूँ नारायणा फ्लाईओवर पे। इस रास्ते पे जब भी चढ़ जाओ ना तो ऐसे लगता है कि भाई ऑफिस ही जा रहे हैं।
मेरा ऑफिस है ओखला। तो एक और चीज़ यार, मैं ना सोच रहा था कि डेली व्लॉगिंग भी शुरू करूं, मतलब ट्राई तो करूं एक हफ्ते के लिए, 15 डेज़ के लिए, कि पता लगे कि क्या रिस्पॉन्स रहता है। आप कमेंट कर देना नीचे, जैसा आप बोलोगे वैसा करेंगे। डेली शूट करने को बोलोगे डेली करेंगे, हफ्ते में एक दिन बोलोगे एक दिन करेंगे। अब आप लोगों ने बताना है। यार ये देखो, ये जो साइड में स्पॉट्स बनाए हैं ना, ये कितने बढ़िया लगते हैं। अभी आगे एक और आएगा, ये तो सिटिंग भी है यहाँ पे, और साइकिलिस्ट के लिए साइड में पूरा एक वे बनाया कि अलग चलो। और अभी ये बीच में लाइट्स ऑफ हैं, मेरे हिसाब से आज बारिश ज़्यादा आई है ना तो इस करके बंद है, बिल्कुल ही अंधेरा पड़ा है रोड पे। आगे दिखाता हूँ, एक और पॉइंट आएगा, वो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। एक दिन रात को आऊँगा उसके आगे, वहाँ पे ना पिक्चर्स क्लिक करूँगा रात के टाइम आके, बहुत बढ़िया पिक्चर्स आएंगी वहाँ पे बाइक के साथ। यस। और आज वैसे मैं कुछ पहन के नहीं आया, ना जैकेट पहनी ना ग्लव्स पहने। भाई ये पूरी रिंग रोड है, इस पर लाइट ही नहीं है, विरली कोई नज़र आ रही है, नहीं तो सब बंद पड़ा है। और जो मेरे को लग रहा है जब मैंने पॉइंट दिखाना था ना, वो भी लाइट ऑफ ही मिलेगी आज, क्योंकि अगर यहाँ तक बंद है तो आगे भी बंद ही होगी वो। फिर चलो कोई नहीं, कल दिखा दूंगा मैं आपको। ऑफिस तो ये इसी रास्ते से ही मैंने वापस आना है, बट ऑपोजिट पड़ेगा, बट कोई चक्कर नहीं है, दिखा दूंगा। हाँ बंद है यार, ये सामने ये पॉइंट है, ये देखो ये वाला पॉइंट है, ऑटो खड़ा है लेकिन सब बंद है, फ्यूज़ उड़ा है, इकट्ठा ही उड़ा होगा तगड़े वाला, तभी बंद है सारी लाइट्स। और आज पता है वैसे ही मतलब नर्वसनेस हो रही है, जैसे फर्स्ट टाइम व्लॉग करते हुई थी ना वैसे ही आज हो रही है, क्योंकि गोप्रो पे कर रहा हूँ और इतना लंबा कभी किया ही नहीं। वैसे भी गोप्रो जो लास्ट टाइम भी था, छोटी सी क्लिप बनाई थी मैंने, उसके बाद वो मैंने एरर डाल दिया था क्योंकि गोप्रो बंद हो गया था और दोबारा मेरे को ऑन ही नहीं करना आया था। तो अब मैंने वो जो इसका एक फंक्शन है कि क्विक कैप्चर करके है, वो मैंने ऑन किया हुआ है। वही है कि चीज़ें यूज़ करते हैं, यूज़ करने पे ही पता लगता है कि भाई क्या क्या इसमें और फीचर्स हैं। ये रास्ता जाता है करोल बाग और इंडिया गेट, इसको हमने पास करना है, हमने अभी भी सीधा ही जाना है।
भाई बहुत बहुत डर लग रहा है ये मास्क यूज़ करते हुए तो। अब रोड है, रोड पे हल्के फुल्के तो गड्ढे आएंगे ही, लेकिन ये तो खिसक रहा है मास्क अपनी जगह से ना। मास्क का तो कोई नहीं, मास्क दोबारा तो ले सकते हैं, लेकिन गोप्रो तगड़ी चीज़ ली है, अभी अभी ली है, तो इसको तो नुकसान भी भारी। और गुड़गांव जाना है, गुड़गांव के रास्ता वो कट रहा है। पहले मैंने सोचा था कि गुड़गांव जाऊं, लेकिन जब रास्ता देखा, मैप पे देखा तो जाम ज़्यादा था, तो मैंने गुरनीत को बोला ग्रीन पार्क आ जा, ग्रीन पार्क से पिक कर लेता हूँ मैं। यार ये गाड़ी कितनी मस्त लग रही है ना, अलॉय मस्त लग रहे हैं। जैसे हिमालयन मेरी ड्रीम बाइक में से एक बाइक थी, वैसे ये जो फॉर्च्यूनर है ये भी मेरी ड्रीम कार में से एक कार है। और एक चीज़ और बताना यार, किसी को अगर पता हो, हॉर्न ही बड़े बज रहे हैं, कि ये जैसे मेरे चारों इंडिकेटर अभी ऑन है, तो इस पे चलान है, इस पे फ़ाइन है या नहीं है, किसी को अगर पता हो तो ज़रूर बताना, क्योंकि कोई कहता है कोई कहता नहीं है, तो इसलिए फिर ना जब किसी को मेरे को दूर से दिखती है चेक पोस्ट आ रही है तो मेरे को बंद करने पड़ते हैं, तो मैं कर ही देता हूँ कि यहाँ पंगे में फंसने से बढ़िया। बाकी अगर किसी को पता हो तो बता देना, फिर उस हिसाब से चलेंगे हम। हम पहुँच गए हैं हयात, ये रहा मेरे सामने, मतलब ऑपोजिट साइड, राइट साइड आएगा, वापसी आएंगे तो हमारी साइड आएगा। मौसम बहुत बढ़िया आज, हवा चल रही है, बाइक पे लग रही है, लेकिन खड़े हो जाओ तो बस ह्यूमिडिटी। ओ फ्लाईओवर पे तो जाम लग रहा है, तो नीचे से चलते हैं यार। इधर जब मर्जी आ जाओ, इधर जाम होता है, चाहे सुबह आ जाओ, सुबह ऑफिस जाता हूँ तो भी इस फ्लाईओवर पे जाम होता है, इस टाइम आ जाओ इस टाइम भी होता है। इसलिए मैंने नया रास्ता ढूंढा है। कल मैं ऑफिस वहीं से जाऊँगा तो आप लोगों को दिखाऊँगा वहाँ पे जाम कम मिलता है। थोड़ा लंबा रास्ता है लेकिन जाम कम मिलता है। और इस टाइम तो कोई मतलब ही नहीं, ऑफिस आज ही नहीं है, ऑपोजिट साइड होना चाहिए था कि बंदे वापस आ रहे हैं। इस टाइम कौन इधर जाने के लिए जाम है अभी। चलो एनी how मिट्टी पाओ, हम तो चले। अभी टाइम हो गया है 7:45 और ये मेरी बाइक चल चुकी है 11,000 किलोमीटर्स। मुबारकें मुबारकें मुबारकें, 11,000 किलोमीटर।
यहाँ खड़े होना पड़ेगा। अब रेड लाइट लंबी है। भाई ने भी पूरा ब्लैक वाइजर लगाया हुआ, मजाक नहीं है, पूरी टक्कर दे रहा मेरे को। ना मेरे को नज़र आ रहा है ना उसको आ रहा है, कहीं एक दूसरे में ना ठोक दें। देखो हैं। तो भाई हम पहुंच चुके हैं साउथ दिल्ली। 5-7 मिनट का रास्ता और रह गया ग्रीन पार्क मेट्रो स्टेशन का। वैसे ना पहले मैं सोच रहा था, फिर रेड लाइट आ गई यार, अभी इतनी लंबी रेड लाइट पे खड़े हो गया हूँ ना, बिल्कुल मुंह मास्क के अंदर पूरा पसीना से भर चुका है और मेरा मन कर रहा मास्क उतार दूँ अभी। ये देखो गाड़ी कैसे लगाई हुई है, यानी सीधे अपनी लेन में तो कोई चलना ही नहीं ना किसी ने, एक दूसरे में इधर उधर घुसते हैं। अब लेफ्ट जाने वाला भी ऐसे ही खड़ा देखो। अब आज आप लोगों को बड़े सारे काम बोल दिए मैंने, कमेंट करके आप लोगों को बताना है और मैं देखूंगा किसने पूरा व्लॉग देखा है किसने नहीं देखा, क्योंकि इसमें जितने क्वेश्चंस मैंने पूछ लिए हैं उसका जवाब मिलेगा तभी है कि भाई आप लोगों ने देखा है, उसी से पता लगेगा मेरे को। ये देखो एकदम पॉइंट पे आके इंडिकेटर दिया है, ऐसे भी ड्राइवर्स हैं भाई। एक दिन और था बर्थडे वाले दिन, हाँ जिस दिन मैं गोप्रो लेने गया हूँ उस दिन 3 लेन हाईवे और बंदे ने लेफ़्ट लेना था और वो इस कॉर्नर लेन में चल रहा था जहाँ पे कट था ही नहीं, कट था ऑपोजिट साइड। तो उसने बिना देखे उस कट के लिए, मतलब कट क्रॉस करने के बाद एकदम वो लेफ़्ट टर्न मारा, बिना इंडिकेटर बिना ब्रेक के। एक सेकंड के गैप पे हम बच गए थे, नहीं तो बस काम हो गया था उस दिन। भाई कहाँ पहुँच गया मैं? हाँ अच्छा, यहाँ से लेना है राइट टर्न। मैं ऑलमोस्ट पहुँच चुका हूँ। एक भाई अब साइड लगा के थोड़ा आगे जाके मैं गुरनीत से पूछता हूँ, अगर पहुँच गई है तो बढ़िया, नहीं तो वेट करना पड़ेगा। 7:55 हुए हैं। मैप में देखा था तो 8:15 दिखा रहा था कि 8:15 पहुँचोगे, और मैं अभी 8 भी नहीं बजे और मैं पहुँच गया हूँ। और मेरे को वेट करनी पड़ेगी। पहले ही रुक जाऊँगा, रोड पे नहीं जाऊँगा, नहीं तो फिर रोड पे जाके वहाँ ट्रैफिक बहुत होता है, कभी बाइक आगे करो कभी पीछे करो। आ ही गया I think, yes. उस दिन मैं सुबह भी यहीं से गया था, ऑफिस जाता हुआ ना, क्योंकि बाहर जाम था जैसे अभी था। यार मैं पहले ना फ़ोन कर लूँ यहीं खड़ा होके, क्योंकि मेन रोड आ गई है।
यार मैं ना बाहर ही चलता हूँ क्योंकि मैप पे मैंने देखा, मैप पे राइट दिखा रहा है और मैंने भैया से पूछा यहाँ किसी से, वो कह रहे यहीं है लेफ़्ट में ही निकलते ही। यही है यार, यहीं खड़ा हो जाता हूँ। अब पता लग गया, मैं पहले आया था ना, नहीं तो मेरे को बाहर रोड पे जाना पड़ेगा। अब यहीं लगा देता हूँ मैं, थोड़ा साइड करके, कोई आएगा तो हटा लूँगा, नहीं तो खड़ा रहूँगा। तो फाइनली आधे घंटे के बाद गुरनीत आ ही गई, यहीं कहीं आएगी। एंट्रेंस तो यही है, देखते हैं। ये देखो ये कहाँ उल्टा आ रहा है। गुरनीत को लेके मैं निकल चुका हूँ, मैं पहुँचा हूँ अभी एम्स। और भाई इतना वेट कराया ना आधा घंटा, और अब पीछे बैठी है मस्त एकदम। अब मैं रोड पे जाम ना मिले यार बस, नहीं तो जाने को तो मैं सीधा भी जा सकता हूँ, लेकिन चलो इतना घूम के जाना, यहीं से चलते हैं, मिलेगा मिलेगा देखी जाएगी। वैसे मौसम अच्छा है, बढ़िया है, ऐसे मौसम में ना राइड करने का अलग ही मज़ा है। और हाँ, मेरे को पुलिस वाले ने अच्छा ये तो बताया ही नहीं मैंने आपको, अभी मैं मेट्रो स्टेशन के बिल्कुल साइड में खड़ा हूँ, ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल सेंटर में खड़ा हूँ या कुछ मेरे करके रुक रहा है। भाई साहब आते हैं पुलिस वाले, रुकते हैं, मेरे आगे फ़ाइल निकालते हैं और मेरे को बोलते हैं कि इतनी देर से यहाँ क्यों खड़े हो। मैं क्या मैं वेट कर रहा हूँ। कह रहे किसका वेट कर रहे हो, मैंने बताया। तो कह रहे यार आपको इतनी देर हो गई। मैं क्या भाई वेट कर रहा हूँ, अब टाइम लग जाता है। तो कह रहे कोई बात नहीं जल्दी लो और निकलो। ये क्या तमीज़ थी। ये वाली रोड ना पहली बार मेरे को इतनी खाली मिल रही है, नहीं तो ऑफिस से जाओ ये पूरा पैक पड़ा होता है रास्ता। अभी आगे फ्लाईओवर आएगा वो भी भरा होता है। अब देखते हैं कि वो फ्लाईओवर खाली है या वो भी भरा ही होगा अभी। देखो जब जा रहा था तब भी अंधेरा था, आ रहा हूँ तब भी अंधेरा है। इस रास्ते की जो बढ़िया बढ़िया लाइट्स है ना वो मैं आपको कल या नेक्स्ट व्लॉग में ही दिखा पाऊँगा, <laughs> लेकिन दिखाऊंगा ज़रूर। अब फ्लाईओवर पे जाएंगे तो हमारा धौला कुआं आ जाएगा, लेफ़्ट में एयरपोर्ट, राइट जाएंगे तो चाणक्यपुरी, और हमने जाना धौला कुआं, मतलब हरिनगर जाना है तो धौला कुआं तो क्रॉस करना ही पड़ेगा। चलो यही फ्लाईओवर है जिसकी बात कर रहा था। ट्रैफिक तो है बट उतना नहीं है जितना डेली होता है।
बाकी मेरे को बाइक भी अपनी दिखानी है यार, क्योंकि ये बाइक ना झटके दे रही है। अब झटके क्यों दे रही है पता नहीं, किसी भी गियर पे चला लो खट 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 करके मतलब झटके दे रही है। अब संडे जा पाऊँगा क्योंकि उससे पहले कोई ऑफ भी नहीं है। और सैटरडे का मैंने आपको बता ही दिया है कि मैं सोच रहा हूँ कि आगरे हो आऊँ। करनी है राइड, बस आप लोगों का वेट है। आप लोग कमेंट करोगे तभी कुछ बात बनेगी, और साथ में सब्सक्राइब। <laughs> नंबर ज़्यादा है मेरे को 72% वाले, अब वो 72% बंदों में से कुछ परसेंट तो सब्सक्राइब कर लो यार, और अभी कर लो फिर। अब इस पे पता बाहर जाने से पहले मेरे को इस पे लाइटिंग भी, मतलब इस पे लाइटें भी फिट करवानी पड़ेंगी, क्योंकि अब जैसे ये अंधेरा है तो इसमें लाइट कम है। बाइक की जो लाइट है वो मेरे को कम लगती है, जो कंपनी फिटेड है, चेंज भी नहीं करवाई हुई। तो एक्स्ट्रा मैं सोच रहा हूँ नीचे जो छोटी लैंप्स आते हैं वो लगवा लूँ, कुछ तो फ़र्क पड़ेगा। और ये अपनी राइड से पहले मेरे को लगवाना पड़ेगा, आगरा वाली राइड नहीं, बट इससे आगे जो और लंबी राइड भी हम प्लान कर रहे हैं उसके लिए तो लगवाना ही पड़ेगा। चलो जी, फाइनली रीच्ड होम। और जिससे मिलना था जिसकी, वो अभी मेरे ऑपोजिट साइड से निकला है, तो वेट करता हूँ नीचे ही।